अदेश का पहला सबसे बड़ा domestic cruise जो है वो अब शुरू हो चुका है ट्रांस्पोर्ट मिनिस्टर नितिन गटकरी का कहना है कि अब cruise service वारण असी और प्रयाग राज में शुरू करने की भी योशना है ट्रांस्पोर्ट मिनिस्टर नितिन गटकरी से खास बातचीत की हमारे समवादाता अनुराग शाहने सबसे पहले तो बहुत-बहुत बढ़ाई एक नई शुरूआत के लिए तो कितना बड़ा इसे देखते हैं और कि आने वाले वक्त में हम मानें कि जिस तरह से मुंबई गोवा के लिए क्रूज शुरू हुआ है तो और भी देश के अलग-अलग हिस्सों में इस तरह की सेवाई शुरू होगी जिससे जो वाटर ट्रांस्पोर्ट है उसको और बढ़ावा मिल सके हमारे देश में 7000 किलो मीटर का सी फ्रेंट है और अब 20,000 किलो मीटर की रिवर लेंकों जलमार्ग बना रहे हैं अगले साल मार्च में वह भी सब शुरूब से अभी शुरू हुआ है और अभी इलाबास से वार नसी भी कर रहे है उदर बाराक का हमने पूरा डेजिंग किया है रम्मपुत्रा का लगवे डेजिंग काफी जोरों में शुरू है मुझे लगता आने वाले समय में से 14 परसेंट आएगी तो इंटरनाशनल मार्केट में कॉम्पूटिटिव होगे अब वारनसी से हमारी शक्कर बाहर जा रही है हमारी कोईला आता है वहां भराक का में और वहां फ्लैश बंगलादेश को एक्सपोर्ट हो रही है करीब आठ लाग टन का माल अभी वारनसी से अच्छे शुरुआते हैं मुझे लगता है यह बहुत अच्छे तरह इसमें रिसमास करें तूरिजम के अंदर तो काफी मौके हैं वाटर ट्रांस्पोर्ट उसके लेकि तो इसके अलावा भी और क्या-क्या चीजे हैं जिस पर फोकस करके और भी दूसरी सेक्टर से उनको बढ़ावा दिया जा सकता है और अभी हम लोगे मुंबे नया मुंबे का एरपोर्ट है उसको भी पानी से जोड़ रहे हैं ताकि आप कही भी गिरगाव चौपार्टी से लेकर वसे विरार से लेकर काटर में में बैठोगे बोट में बिटोगे और एरपोर्ट उतर के सामा का प्रजेक्ट में बंदूर किया है तो सब्सक्राइब चेसों करोन में हम काम शुरू है उसक्राइब करने के बहुत बहुत शुक्रिया है